ही अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो मैंने बोला था जैसे कि पिछले वाली वीडियो में मैंने क्लींजिंग मिल्क पहले यूज़ किया था, फिर फेस वॉश। अब ऐसे नहीं करूँगी मैं, आपको मैं ये बताना चाहती हूँ कि डायरेक्ट फेस वॉश करने से आपकी डस्ट ऐसे ही रह जाती है आपके स्किन पर। जैसे कि मैंने, आपने देखा अभी मेरे फेस पे फाउंडेशन वगैरह लगा हुआ है, तो मैंने क्या किया, डायरेक्टली फेस वॉश करना शुरू कर दिया, ठीक है ना। आप जितना चाहे मर्ज़ी मसाज करके निकालने की कोशिश करें डस्ट को, वो नहीं ख़त्म होगा, ठीक है ना। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने किस तरह से इसको घिस घिस के निकाला है यार, तब भी मेरे फेस से डस्ट ऐसे की ऐसे ही थी। लास्ट में आपको बताती हूँ, ठीक है ना। अभी ना फेस वॉश करके आती हूँ, ठीक है, फिर आपको बताती हूँ कि फेस मेरा किस तरह से ड्राई हो रहा था यार। ड्राई देखिए आप, थोड़ी सी भी चमक है क्या, देखिए आप मेरे स्किन पे नहीं है, ऐसे के ऐसे ही फाउंडेशन जमा हुआ है मेरे स्किन पर। और मैंने इसको पोंछा तो गंदगी भी नहीं निकली, पता है। आप देख सकते हो यहाँ पे टिश्यू पूरा गीला हो चुका है लेकिन गंदगी नहीं निकली। अभी मैं क्या करूँगी, क्लींजिंग मिल्क से और थोड़ा सा फेस पे क्लींजिंग मिल्क लगा लूँगी और अब मैं इसको मसाज करूँगी, ठीक है ना। वो भी कैसे, फेस वाला फेस वॉश को जिस तरह से मैंने लगाया था उसी टाइप में मैं क्लींजिंग मिल्क को अपने फेस पे लगा के अच्छी तरह से दिखाऊंगी आपको कि आ, मतलब ये जो पहली बार जो था ना फेस वॉश, तो उसमें बिल्कुल भी नहीं निकला डर्ट, ठीक है ना। ये क्लींजिंग मिल्क से पूरा डर्ट निकल जाता है। आपको बता दूं तो आप खुद ही शॉक हो जाओगे, ठीक है ना। देख सकते हैं आप मैंने किस तरह से इसको अच्छी तरह से मसाज किया है फेस को। अब मैं इसको निकाल दूंगी टिश्यू पेपर की मदद से, ठीक है। तो आप देख सकते हो लिटरली मैंने भी ऐसे किया तो मुझे मतलब बड़ा शौक लगा कि कैसे हो सकता है भला, ठीक है ना। लेकिन ये हकीकत है, ठीक है। जो फेस वॉश से आपका डर्ट नहीं निकल सकता ना, वो क्लींजिंग मिल्क काम करता है, पता है। तो उस क्लींजिंग मिल्क के बाद फेस वॉश करोगे तो उसका इफ़ेक्ट होगा आपकी स्किन को, ठीक है। तो ऐसे ही लगा लोगे फेस वॉश तो कोई इफ़ेक्ट आपके स्किन को नहीं होने वाला। आप देख सकते हो गंदगी अभी कैसे निकल रही है, ये कैसे पॉसिबल है। फेस वॉश किया था ना मैंने आपके सामने, तो आप इसीलिए मैं आपको ये प्रूफ दिखाना चाहती थी कि फेस वॉश से गंदगी नहीं निकलती है, जस्ट वो नाम के ब्रांड होते हैं। आप अभी देखिए मेरा स्किन कितना ग्लो कर रहा है, ठीक है ना। ये ओरिजिनल वाला मतलब सॉफ्ट सी स्किन होती है, ठीक है ना, इस तरह की।